Hello everyone, welcome to my channel. I am Paniksha Bhardwaj. तो आज के लेक्चर में हम Class-9 की एसएसटी के Civics का chapter number 4 that is Working of Institutions, इसके हम एक्सरसाइज क्वेश्चन करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट तो है नहीं है इन इन क्वेश्चंस में, लेकिन फिर भी आपके लिए मैं ये वीडियो लेके आई हूँ, ठीक है। कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी करवाए हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है, if you are elected as the president of India, which of the following decision can you take on your own. कि अगर आप जो है इंडिया के प्रेसिडेंट जो हैं वो इलेक्ट हो जाते हैं तो आपको नीचे कुछ डिसीजंस दिए हुए हैं, उन डिसीजंस में से आप अपना कौन सा डिसीजन जो है वो लेते हैं। फर्स्ट है select the person you like as prime minister. क्या आप उस पर्सन को सिलेक्ट करते जिसको आप मतलब जिसको आप पसंद करते हैं उसको आप प्राइम मिनिस्टर सिलेक्ट करते। Dismiss a prime minister who has a majority in Lok Sabha. तो जिस लोकसभा के अंदर जिस पर्सन को मेजॉरिटी मिली होगी प्राइम मिनिस्टर बनने की, उसको पोस्ट से हटा देते। Ask for reconsideration of a bill pass by both the houses, या फिर आप पार्लियामेंट के दोनों हाउसेज में जो बिल पास हुआ था उसकी रिकंसिडरेशन के लिए बोलते हैं। या फिर nominate the leaders of your choice to the council of ministers. तो आप उन लीडर्स को नॉमिनेट करते, अपनी मर्जी के लीडर्स को नॉमिनेट करते काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के लिए। तो इनमें से आप कौन सा काम करते, तो इनमें से जो था वो हम क्या करते, ask for reconsideration of a bill passed by both the houses. Then उसके बाद सेकंड क्वेश्चन क्या है, among who among the following is a part of the political executive. आपको मैंने एग्जीक्यूटिव वाला पार्ट पढ़ाया था, उसमें मैंने आपको दो तरह के एग्जीक्यूटिव बताए थे, एक था पॉलिटिकल, एक था परमानेंट। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव वो होते थे जो कि इलेक्ट होके आते थे, और आपके परमानेंट एग्जीक्यूटिव वो थे जो कि एग्जाम क्वालिफाई करके अपनी पोजीशन को हेल्ड करते थे। इसमें आपका डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, इसने भी एग्जाम दिया होगा, secretary of the of the ministry of home affairs, इसने भी एग्जाम दिया है, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, ये भी एग्ज़ाम दे के क्वालिफिके क्वालिफाई करके ही मेंबर बनते हैं। इसमें होम मिनिस्टर जो है ना, ये थ्रू इलेक्शन जो है वो पार्टी में आते हैं या अपनी पोजीशन लेते हैं। थर्ड आता है which of the following statements about the judiciary is false. आपको कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं, उनमें से आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट जो है वो ज्यूडिशरी को लेके गलत है। Every law passed by the parliament needs a approval of the Supreme Court. कोई भी लॉ जो पार्लियामेंट के द्वारा पास होता है उसको सुप्रीम कोर्ट का अप्रूवल चाहिए होता है ताकि उसको इम्प्लीमेंट किया जा सके। Judiciary can strike down a law if it goes against the spirit of the constitution. अगर क्या है कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर को वायलेट किया जा रहा है तो जुडिशरी जो है वो उसके अगेंस्ट स्टेप उठा सकती है। तो ये स्टेटमेंट तो सही है भाई। थर्ड क्या है, judiciary is independent of the executive. तो जुडिशरी जो है वो लेजिस्लेचर भी इससे भी इंडिपेंडेंट है और एग्जीक्यूटिव से भी इंडिपेंडेंट है, ठीक है, ये इनके ऊपर डिपेंड नहीं करती, ये भी स्टेटमेंट भी सही है। फोर्थ आता है any citizen can approach the courts if her rights are violated. कोई भी पर्सन जो है, नागरिक जो है वो कोर्ट तक पहुंच सकता है अगर उसके अधिकारों को उल्लंघन किया जाएगा। तो ये तीनों स्टेटमेंट्स तो सही है, तो गलत कौन सी है भाई, फर्स्ट, क्योंकि लॉ जो पार्लियामेंट पास करती है उसको सुप्रीम कोर्ट की अप्रूवल नहीं चाहिए होती है, उसको प्रेसिडेंट की अप्रूवल चाहिए होती है। नेक्स्ट आपका आता है Fourth question, which of the following institution can make change to an existing law of the country? जो मतलब आपको नीचे कुछ इंस्टीट्यूशंस दिए हुए हैं और बताया है कि कौन सा इंस्टीट्यूशन जो है वो कंट्री के एग्जिस्टिंग लॉ को चेंज कर सकता है, उसके अंदर बदलाव ला सकता है, तो वो है आपका कौन? पार्लियामेंट। ठीक है, नेक्स्ट आपको कॉलम्स दिए हुए हैं दो, आपको बताना है कि match the ministry with the news that the ministry may have released. आपको बताना है कि कौन सी मिनिस्ट्री ने वो न्यूज़ जो है मिनिस्ट्री से रिलेटेड को रिलीज़ किया है। जैसा a new policy is being, being made to increase the jute exports from the country, तो यहाँ पे फाइनेंस से रिलेटेड बात हो रही है, सॉरी not finance से कॉमर्स ट्रेड की बात हो रही है, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा ministry of commerce and industry. Telephone services will be made more accessible to rural areas. Rural areas में टेलीफोन सर्विसेज जो है वो भी पहुंचाई जानी चाहिए, तो ये कौन है आपका? Ministry of communications and information technology. Numbering मैंने की हुई है, देख लीजिएगा। थर्ड आता है the price of rice and wheat sold under the public distribution system will go down. जो प्राइस है ना राइस और वीट का, जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अंडर जो है वो बेचा जा रहा था, उसका प्राइस जो है वो कम हो गया। तो ये किसके अंदर हुआ, किसके, किस मिनिस्ट्री के अंडर हुआ? Ministry of agriculture food and public distribution ministry के अंडर। Then आता है a pulse polio campaign will be launch. एक पल्स पोलियो कैंपेन जो है उसको लॉन्च किया गया है, तो वो किसने किया है? आपके हेल्थ डिपार्टमेंट ने, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ। Then उसके बाद the allowances of the soldiers posted on high altitude will be increase. जो अलाउंसेज है ना सोल्जर्स की, उन सोल्जर्स की जिनको हाई एल्टीट्यूड पे पोस्ट किया गया है, उनके अलाउंसेज, उनकी सैलरी वगैरह जो है वो इंक्रीज कर दी गई है, तो वो किसने किया है? वो आपका आता है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने। ठीक है, ये आप देख लीजिएगा। सिक्स क्वेश्चन आता है of all the institutions that we have studied in this chapter, name, uh, name the one that exercise the power on each of the following matters. आपको कुछ नीचे मैटर्स दिए हुए हैं, उन मैटर्स को आपने चैप्टर तो पूरा पढ़ा ही है, अब क्या करना है, आपने उन मैटर्स के ऊपर बताना है कि कौन-कौन से मैटर जो है उसमें कौन-कौन सी इंस्टीट्यूशन जो है वो अपनी पावर को एक्सरसाइज कर रहा है। जैसे decision on allocation of money for developing infrastructure like roads, irrigation etcetera and different welfare activities for the citizen. तो इसमें कौन से डिपार्टमेंट ने काम किया? इसमें डिपार्टमेंट ने काम किया फाइनेंस, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, ठीक है, या आप बोल सकते हैं लोकसभा। फिर आता है आपका considers the recommendation of a committee on a law to regulate the stock exchange. तो इसमें ये एक लॉ बनाया गया, इसमें पार्लियामेंट ने काम किया, ठीक है, पार्लियामेंट ने अपनी पावर को, uh, एक्सरसाइज किया या चलाया। फिर आया decides on a legal dispute between two states government. दो स्टेट्स गवर्नमेंट के बीच में डिस्प्यूट हो गया है तो उसके डिसीजन को कौन लेगा? उसके डिसीजन को सुप्रीम कोर्ट जो है वो लेगा। Then आता है implements the decision to provide relief from the victims of an earthquake. Earthquake में क्या हुआ है, सॉरी अर्थक्वेक की वजह से बहुत सारे विक्टिम्स को रिलीफ मिल, मतलब अर्थक्वेक हुआ उससे बहुत सारे विक्टिम्स जो थे, उनको, उनके लिए कोई डिसीजन लिया गया है, तो उसको इम्प्लीमेंट कौन करेगा? उसको इम्प्लीमेंट करेगा एग्जीक्यूटिव, ठीक है।
फिर आता है आपका seventh question, why is the prime minister in India not directly elected by the people? कि जो प्राइम मिनिस्टर है इंडिया के अंदर उसको लोगों के द्वारा डायरेक्टली क्यों नहीं इलेक्ट किया जाता है? Choose the most appropriate answer and give reason for your choice. आपको क्या करना है, उसका मतलब जो इन सभी में से जो अप्रोप्रिएट आंसर होगा ना उसको आपने चूज़ करना है और उसके लिए रीज़न भी देना है। तो यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए हैं, चारों में से जो ओपिनियन, अ, मतलब बेस्ट है ना वो है आपका फर्स्ट वाला, ठीक है। बाकी को आप एक बार देख लीजिएगा, वो ओपिनियन जो है वो इतने मैटर नहीं करते हैं, लेकिन ये जो है ये बेस्ट है। क्यों? पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के अंदर जो लीडर होगा, मतलब मेजॉरिटी, अ, पार्टी जो भी होगी, लोकसभा के अंदर जो भी मेजॉरिटी पार्टी रहेगी उसका जो लीडर होगा उसको प्राइम मिनिस्टर बनाया जाएगा, ठीक है। ये अप्रोप्रिएट था, इसलिए प्राइम मिनिस्टर जो है वो मतलब होता डायरेक्टली ही इलेक्ट है। डायरेक्टली इन द सेंस क्यों बोला है, क्योंकि वो लोगों के द्वारा इलेक्ट किया जाता है। राज्यसभा में जो आपके मेंबर्स होते हैं वो इनडायरेक्टली इलेक्ट होते हैं। आगे क्या बोला है, ये एट्थ क्वेश्चन है, इसको आप खुद देख लीजिएगा। ये, अ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये एट्थ और नाइन्थ क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आप कोशिश करिएगा खुद करने की, नहीं, अ, समझ आएगा तो कमेंट सेक्शन में पूछेगा, मैं आपको इनके आंसर्स पे एक और वीडियो जो है वो लेके आऊँगी। लास्ट क्वेश्चन आपका आता है, after reading the example of the reservation order three students had different reactions about the role of the judiciary. देखिए रिजर्वेशन ऑर्डर की जो आपको वो दी गई थी ना, ऑफिस मेमोरेंडम की एग्जांपल दी गई थी, उसको पढ़ने के बाद तीन स्टूडेंट जो थे उनके अलग-अलग तरह के रिएक्शंस थे जुडिशरी के रोल को लेके। Which view according to you, मतलब कौन सा व्यू जो है आपके अकॉर्डिंगली वो जुडिशरी के रोल के लिए करेक्ट होना चाहिए। तो यहाँ पे भी आपको तीन व्यूज़ दिए हैं। एक है Srinivas argues that since the Supreme Court agreed with the government it is not independent. Srinivas जो है वो ये आर्ग्यू कर रहा है कि सुप्रीम कोर्ट जो थी ऑफिस, ऑफिस मेमोरेंडम के केस को लेके, एग्जाम्पल को लेके वो गवर्नमेंट के साथ एग्री होगी, तो ये इंडिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। फिर दूसरा क्या है, Anjiha says that judiciary is independent because it could have given a verdict against the government order. Anjiha जो है वो कह रही है कि जुडिशरी जो है वो इंडिपेंडेंट है, क्यों? क्योंकि उसने गवर्नमेंट ऑर्डर के अगेंस्ट अपना जजमेंट दिया है, डिसीजन दिया है। The Supreme Court did direct the government to modify it. Supreme Court ने गवर्नमेंट को ऑर्डर दिया है कि आप उसको क्या करें, मॉडिफाई करें। उसके बाद क्या है, Vijaya thinks that the judiciary is neither independent nor conformist. Vijaya जो है वो ये बोल रही है कि जुडिशरी ना ही इंडिपेंडेंट है, ना ही वो कन्फर्मिस्ट है, ना ही वो किसी के, अ, मतलब अंडर है, but, but act as a mediator between opposing parties. लेकिन वो ऐसा एक मतलब एजेंट की तरह, मीडिएटर की तरह काम कर रही है दोनों पार्टीज के बीच में। The court struck a good balance between those who supported and those who oppose to, uh, the order. तो कोर्ट जो था उसने एक अच्छा बैलेंस बना रखा उन लोगों के बीच में जिन्होंने उस ऑफिस मेमोरेंडम को सपोर्ट किया और उन लोगों के बीच में जिन्होंने उसको अपोज किया। तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट जो थी वो सही है? तो उसमें से अकॉर्डिंग टू एनजिया जुडिशरी जो है वो इंडिपेंडेंट है, क्यों? क्योंकि उसने गवर्नमेंट ऑर्डर के अगेंस्ट अपना जजमेंट दिया था और सुप्रीम कोर्ट को बोला था कि तुम गवर्नमेंट के ऑर्डर को क्या, सुप्रीम कोर्ट ने बोला था गवर्नमेंट को कि आप उसको मॉडिफाई करके लाइए।
ठीक है, ये आपके क्वेश्चंस थे, इसमें आपका ये जो ऑप्शन है ये इससे करेक्ट रहेगा। तो यहाँ पे मैंने आपको मतलब आंसर जो है वो सिर्फ बता दिए हैं, ठीक है, जहाँ पे आपको पीछे समझ नहीं आया होगा लिख लीजिएगा। ऑप्शन ए का मतलब जो है आपको तीन चार ऑप्शंस दिए थे, उसमें ऑप्शन ए आपका आंसर है। ऑप्शन बी का मतलब जहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिए थे उसमें बी आपका ऑप्शन है। कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन हैं वो हम देख लेते हैं। इसमें आपको पॉलिटिकल और परमानेंट एग्जीक्यूटिव के बारे में पूछा है कि आपको डिफरेंस बताना है। पहले हम पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव देख लेते हैं। तो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव को पीपल जो है वो डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं, ठीक है। Then उसके बाद they are makers of law and policies, ये क्या करते हैं, पॉलिसीज और लॉ को बनाते हैं। उसके बाद they are elected by the people and can be change in the next election, और इनको पीपल सिलेक्ट करते हैं, इसलिए हर पाँच साल के बाद या जब भी नेक्स्ट इलेक्शन होंगे इनको चेंज कर दिया जाएगा या ये बदल जाते हैं, इनकी जगह पे कोई और आ जाएंगे जो भी मेजोरिटी की सीट्स लेके जीतते हैं। Permanent executive they are appointed by the government, इनको गवर्नमेंट अपॉइंट करती है और ये एग्जाम्स के थ्रू क्वालिफाई होके आते हैं। They are in charge of execution of the policies of government. ये क्या करते हैं कि गवर्नमेंट ने जो भी लॉ बनाया है, जो भी पॉलिसी बनाई है, उसको ये उस गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ के ऊपर अमल करते हैं। सिर्फ मतलब उनको एडवाइस वगैरह देंगे कोई भी लॉ बनाने को, कोई भी पॉलिसी बनाने को। They are permanent and remain in office even when the ruling party change. ये परमानेंट होते हैं और ये ऑफिस में तब तक रहते हैं, तब भी रहेंगे जबकि पार्टी जो है, रूलिंग पार्टी जो है, अगर वो बदल भी जाती है तब भी ये अपनी जगह पे एज it is ही रहते हैं, इसलिए इसको परमानेंट एग्जीक्यूटिव बोला जाता है। नेक्स्ट आता है compare the power, tenure and working of both the houses of the Indian parliament. Indian parliament के दो हाउसेज थे, उनका आपको पावर बताना है, टेन्योर टाइम पीरियड बताना है और काम बताना है कि वो क्या क्या करते हैं। अगर हम लोकसभा का देखें तो लोकसभा का जो टाइम पीरियड है ना वो फाइव इयर्स का रहता है, पाँच सालों के लिए ये काम करती है और पाँच साल के बाद इसकी जो एक्सपायरी है वो मतलब ये एक्सपायर हो जाती है। एक्सपायर होने का मतलब पाँच साल के बाद फिर से नए इलेक्शंस होंगे और नई पार्टी बन के आएगी। इलेक्शन जो है वो डायरेक्टली इलेक्टेड, यानी कि लोकसभा के मेंबर जो है वो डायरेक्टली इलेक्ट होके आते हैं। पावर्स क्या क्या है इसके पास, तो पावर क्या है, मनी बिल जो है वो खाली सिर्फ लोकसभा में ही ओरिजिनेट होगा, लोकसभा वाले जो मेंबर्स होंगे वही मनी बिल को बनाएंगे, जो आपका बजट तैयार किया जाता है, पैसा कहाँ कहाँ लगेगा, किस किस को दिया जाएगा, वो सारा का सारा लोकसभा के पास होता है। Change in the money bill, it has the power to bring change in the money bill. Money bill के अंदर क्या बदलाव लाना है, ठीक है, किसके दाम बढ़ाने हैं, किसके घटाने हैं, वो सारे के सारी पावर भी किसके पास है, लोकसभा के मेंबर्स के पास है। फिर आता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को कंट्रोल कौन करते हैं, लोकसभा करते हैं। अब आता है राज्यसभा, तो राज्यसभा का टेन्योर कितना है, तो ये परमानेंट हाउस होता है, इसका जो मेंबर्स हैं वो छः सालों के लिए रहता है, मतलब रहते हैं। उसके बाद मेंबर जो हैं इसके इलेक्शन जो हैं वो इनडायरेक्टली होते हैं। इनडायरेक्टली मतलब इसको प्रेसिडेंट बोल सकते हो या प्राइम मिनिस्टर्स की आ, बोल सकते हो, उनके बेसिस पे इनको इलेक्ट किया जाता है, एम पीज एम एल एज के बेसिस पे। Money bill can not, money powers क्या है इसके पास, तो मनी बिल को ओरिजिनेट नहीं किया जाता है राज्यसभा के अंदर, इसके पास कोई भी पावर नहीं है मनी बिल के अंदर चेंज लाने की, ये सिर्फ और सिर्फ सजेशंस दे सकता है या फिर डिले कर सकता है उस बिल, मनी बिल के अंदर लगभग चौदह दिन के लिए। राज्यसभा जो है उसके पास कोई भी पावर नहीं है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को कंट्रोल करने की, ठीक है, ये दोनों के बीच में डिफरेंस है। अब explain the major powers and functions of the prime minister. ऐसे तो बहुत सारे फंक्शंस हैं, बस मैंने आपको यहाँ पे चार ही बताए हैं, ठीक है, ऐसे बहुत फंक्शंस हैं इनके। फर्स्ट क्या है, प्राइम मिनिस्टर जो है वो एक लिंक क्रिएट करता है कैबिनेट और प्रेसिडेंट के बीच में। जो भी डिसीजंस होते हैं कैबिनेट के उनको प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट तक पहुँचाया जाता है थ्रू द प्राइम मिनिस्टर, यानी कि कोई भी डिसीजन जो कैबिनेट लेगी उसको प्रेसिडेंट तक पहुंचाएगा कौन, प्राइम मिनिस्टर। उसके बाद it is he who keeps him informed on all, और ये वही है, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर को हर एक गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन होगा, कोई भी मैटर पे इंफॉर्मेशन देनी होगी तो आपके प्राइम मिनिस्टर और क्या है कैबिनेट ही देंगे। फिर इसके बाद क्या है, प्राइम मिनिस्टर जो है वो क्या करता है, कैबिनेट की मीटिंग्स को प्रिसाइड करता है, चलाता है या कंडक्ट करवाता है। प्राइम मिनिस्टर जो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है फॉरेन अफेयर्स को मैनेज करने में। ये इंटरनल और एक्सटर्नल पॉलिसीज़ जो होती हैं कंट्री की वो फॉर्मुलेट करते हैं, वो भी ये रन करते हैं। प्राइम मिनिस्टर जो है वो एक इंपॉर्टेंट लीडर होता है हमारे नेशन का, और लोग जो है वो इनके व्यूज़ को सुनने के लिए मतलब हमेशा तैयार रहते हैं। फोर्थ क्वेश्चन इसमें मैंने आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन करवाया है, what is public interest litigation, जिसको हम पी आई एल बोलते हैं, ठीक है। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन क्या है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। Anyone can approach the court if public interest is hurt by the actions of government. हर एक इंसान, हर एक सिटीज़न जो है वो कोर्ट में जाएगा अगर जो पब्लिक इंटरेस्ट है उसको हर्ट किया जा रहा है गवर्नमेंट के एक्शंस के द्वारा। इसको हम पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन बोलते हैं। कोर्ट जो है वो इंटरवीन करेगा, ठीक है। इंटरवीन करने का मतलब क्या है कि वो दखल अंदाजी देगा गवर्नमेंट की पावर के बीच में, मतलब अगर गवर्नमेंट अपनी पावर का मिसयूज़ कर रही है और मिसयूज़ करके वो डिसीजंस ले रही है तो कोर्ट उसके उन डिसीजंस के बीच में दखल अंदाजी कर सकता है, ठीक है। मैंने कल भी आपको जब चैप्टर पढ़ा रही थी ना, मैंने आपको बताया था कल इन द सेंस कि जो लास्ट वीडियो थी आपकी उसमें मैंने बताया था पब्लिक पब्लिक इंटरेस्ट के बारे में क्या होता है। देखिए एग्जाम्पल देती हूँ, एयर पोल्यूशन हो रहा है, चलिए एयर पोल्यूशन छोड़िए, आपके आपके घर के पास एक रिवर है, उस रिवर के बीच में हर कोई आ रहा है और अपना गार्बेज वगैरह जो है, गंद वगैरह जो है वो डाल रहा है। अब उस रिवर का पानी बहुत सारे लोग भी यूज़ करते हैं, तो एक पर्सन जो है वो खड़ा होता है और वो बोलता है वो कि भाई पानी तो गंदा हो रहा है, हम सबको हम सब हम सब जो है इस पानी से अफेक्ट हो जाएंगे क्योंकि हम इस पानी को यूज़ कर रहे हैं। वो जाता है पी I L देता है कहाँ पे, कोर्ट के अंदर, और वो बोलता है कि पब्लिक इंटरेस्ट की बात कर रहा है कि भाई देखो गवर्नमेंट वहाँ पे, म्यूनसिपैलिटी वहाँ, म्यूनसिपैलिटी के लोग वहाँ आ रहे हैं और गंद वहाँ डाल के जा रहे हैं, हम लोग तो बीमार हो जाएंगे क्योंकि हम भी उस पानी को यूज़ कर रहे हैं किसी न किसी तरीके से। फिर कोर्ट क्या करती है, अपनी जजमेंट सुनाती है और म्यूनसिपैलिटी को बोलेगी कि भाई आप लोग वहाँ गंद मत डालिए क्योंकि वहाँ पे लोगों के इंटरेस्ट को हर्ट हो रहा है, लोग वहाँ पे आ, मतलब नुकसान हो रहा है उनको, ठीक है, उनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। तो इस तरह से ये प्रोसेस रहता है कि पब्लिक इंटरेस्ट के लिए, प्राइवेट, यहाँ पे प्राइवेट या पर्सनल इंटरेस्ट नहीं देखा जाएगा। अब आप बोलो कि कोई पर्सन बोलेगा कि मेरे घर में पानी नहीं आ रहा, तो वो जाके लेटर लिखेगा किसको, कोर्ट को, कि भाई मेरे घर में पानी क्यों नहीं आ रहा है, ठीक है। इस तरह से नहीं होगा, पर्सनल इश्यूज नहीं डिस्कस किए जाएंगे, जो आपके पब्लिक को लेके चलेंगे, जहाँ पे आपकी हर मतलब मैक्सिमम लोग जो है वो अफेक्ट हो रहे होंगे गवर्नमेंट के डिसीजन से या गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ से, तो तब आप क्या कर सकते हो, कोर्ट में जाके इंटरवीन मतलब अपनी अपील जो है वो दे सकते हो किसी भी केस को लेके। तो चलिए आज की वीडियो यहीं तक रखते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और अगर कोई भी डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। Thank you and have a good day.